पाँच सितंबर को सरकार ने 108 IAS और तीन सौ छियासी RAS अधिकारियों के तबादले किए थे, लेकिन अभी तक दो IAS और 80 RAS ने अपनी नई पोस्ट पर ज्वाइन नहीं किया है। बताया जा रहा है कि ये अधिकारी मन मुताबिक पोस्ट नहीं मिलने के चलते पदभार ग्रहण करने से बच रहे हैं। तबादला निरस्त करवाने के लिए लॉबिंग की जा रही है। अधिकारियों के पदभार ग्रहण नहीं करने के चलते अधिकांश जिलों में प्रशासनिक कामकाज प्रभावित हो रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News। पदभार ग्रहण नहीं करने के पीछे बड़ी वजह यह भी बताई जा रही है कि जूनियर अधिकारियों को बड़े जिलों की कमान सौंपी गई, जबकि कई सीनियर अधिकारी पहले से छोटे जिलों के कलेक्टर लगे हुए हैं। इन अधिकारियों में IAS मुकुल शर्मा, शुभम चौधरी, अल्पा चौधरी, अतिरिक्त शुक्ला मंजू को बड़े जिलों के कलेक्टर बनाया गया, जबकि राजेंद्र सिंह शेखावत, शक्ति सिंह अरोड़ा, हरिमोहन मीणा जैसे वरिष्ठ अधिकारियों को छोटे जिलों की कमान सौंपी गई। इसके अलावा IAS अधिकारी आशीष मोदी को माध्यमिक शिक्षा निदेशक से चूरू कलेक्टर की ज़िम्मेदारी मिली थी, लेकिन उन्होंने अभी तक पदभार ग्रहण नहीं किया, जबकि पुरानी पोस्ट पर ही काम कर रहे हैं। जब उनके जगह पर महेंद्र खड़गावत को लगाया गया था, वो अपने पद से रिलीव हो गए थे, लेकिन उन्हें अभी आदेशों की प्रतीक्षा करने के लिए कहा गया है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।